ओम शांति। 8 दिसंबर 2023 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। आज की मुरली का सार, मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे, यहाँ धारणा कर दूसरों को भी जरूर करानी है। खुद धारण करो फिर औरों को भी धारणा कराओ। पास होने के लिए माँ बाप समान बनना है। जो सुनते हो वे सुनाना भी है। जो ज्ञान सुना वो जाकर सबको सुनाना भी है। प्रश्न, बच्चों में कौन सी शुभ कामना उत्पन्न होना भी अच्छे पुरुषार्थ की निशानी है? अच्छे पुरुषार्थ की निशानी है। कौन सी शुभ कामना आपके मन में उठे? उत्तर, बच्चों में यदि ये शुभ कामना रहती है कि हम माता पिता को फॉलो कर गद्दी पर बैठेंगे तो ये भी बहुत अच्छी हिम्मत है। जो कहते हैं बाबा हम तो पूरा इम्तिहान पास करेंगे, ये भी शुभ बोलते हैं। इसके लिए जरूर पुरुषार्थ भी इतना तीव्र करना है। गीत, हमारे तीर्थ न्यारे हैं। ओम शांति। अब यहाँ पाप आत्माएं तो सभी हैं, पुण्य आत्माएं होती ही हैं स्वर्ग में। ये है पाप आत्माओं की दुनिया। ये दुनिया क्या है? पाप आत्माओं की। यहाँ है अजामिल जैसे पाप आत्माएं। अजामिल जैसे पाप आत्माएं का मतलब जिन्होंने सारी जिंदगी पाप के सिवाय और कोई कर्म नहीं किया, सारे कर्म दूसरों को दुख देने वाले किए। एक कर्म किया था जो दुख देने वाला नहीं था, वो कौन सा था? बाकी सारी जिंदगी में पाप कर्म किए थे, एक पुण्य का काम कर दिया अजामिल ने,
वो बाद में नारायण का नाम
अपने बेटे को याद कर लिया और भगवान को धोखा हो गया। उसने नारायण नारायण अपने बेटे को बुलाया, आजा मैं मर रहा हूं, मेरा सांस घुट रहा है। और वो और नारायण नारायण कह दिया, बेटे को बुलाया, बेटे को सुन लिया भगवान ने, ये तो मेरे को बुला रहा है, बस आ गए जी, चलो तुम स्वर्ग में चलो। इसीलिए सबने अपने बच्चों के नाम क्या रखने शुरू कर दिए? भगवान के नाम, राम, सीताराम, कृष्ण, राधे कृष्ण, लक्ष्मण, लक्ष्मी नारायण। लक्ष्मण तो फिर भी दूसरे नंबर पर आ जाता है ना। हाँ,
अच्छी मौज हो गई।
हाँ। आत्माएं और वे हैं स्वर्ग के देवताओं की पुण्य आत्माओं की दुनिया। दोनों की महिमा अलग अलग है। हर एक जो ब्राह्मण है वे अपने इस जन्म की जीवन कहानी बाबा के पास लिख भेजते हैं कि इतने पाप किए हैं। बाबा के पास सब की जीवन कहानी है। बच्चों को पता है कि यहाँ सुनना और सुनाना है, तो सुनाने वाले कितने ढेर चाहिए। जब तक सुनाने वाले नहीं बने हैं तब तक पास हो ना सके, तब तक पास हो ना सके। और सत्संगों में ऐसे सुनकर फिर सुनाने के लिए बांधे हुए नहीं है। यहाँ धारणा कर फिर करानी है, फॉलोवर्स बनाने हैं। ऐसे नहीं कि एक ही पंडित कथा सुनाएगा, एक ही पंडित कथा सुनाएगा। यहाँ हर एक को माँ बाप समान बनना है, औरों को सुनाए तब पास हो, तब पास हो। और बाप की दिल पर चढ़े, बाप नॉलेज पर ही समझाया जाता है। वहां तो सब कहेंगे श्री कृष्ण भगवानुवाच। यहाँ कहा जाता है ज्ञान सागर पतित पावन गीता ज्ञान दाता शिव भगवान, गीता ज्ञान दाता शिव भगवानोवाच। राधे कृष्ण व लक्ष्मी नारायण को भगवान भगवती नहीं कहा जा सकता। राधे कृष्ण को और व लक्ष्मी नारायण को भगवान भगवती नहीं कहा जा सकता। ला नहीं है, ला नहीं है। परंतु भगवान ने उन्हों को पद दिया है तो जरूर भगवान भगवती ही बनाएंगे। कितनी देर के लिए भगवान भगवती बनते हैं?
एक
एक सेकंड। जैसे ही ऊपर चढ़े, घड़ी की सुई बारह पर पहुंची और अगले सेकंड एक सेकंड पतित हो गए। दो सेकंड, दस सेकंड, एक मिनट, एक घंटा, कमजोरी आ गई। भल हम देख नहीं पा रहे परंतु कमजोरी आ गई है। इसलिए कई बार बाबा कहते हैं उन्हें भगवान भगवती नहीं कह सकते। भगवान भगवती कहते हैं वह बनाएंगे, इसलिए बने और उसके बाद उन्होंने गिरना शुरू कर दिया। इसलिए ना, हाँ जी, इसलिए नाम पड़ा है अब तुम विजय माला में पिरोने का पुरुषार्थ कर रहे हो। माला तो बनती है, है ना, ऊपर में है रुद्र, ऊपर में जो फूल दिखाया है वो है रुद्र। रुद्राक्ष की माला होती है ना, ईश्वर की माला यहाँ बन रही है। असली माला तो शिव बाबा कहते यहाँ बन रही है, माला के लायक बन रहे हो। ये कहते हैं हमारे तीर्थ न्यारे, हमारे तीर्थ वे तो बहुत धक्के खाते रहते, वे तो बहुत धक्के खाते रहते हैं। तीर्थों पर तुम्हारी बात ही न्यारी है। वो तीर्थों पर जाकर धक्के खाते रहते हैं, फलाना मंदिर देख के आए, फलाना तीर्थ करके आए, फलाना तीर्थ करके आए, परंतु यहाँ तुम्हारी बात ही न्यारी। हमारे तीर्थ कौन से हैं? हमारे तीर्थ कौन से हैं?
दिलवाड़ा
दिलवाड़ा मंदिर हमारा तीर्थ है, हमारे तीर्थ नहीं पता।
यही है।
तीनों
हाँ जी, हमारे तीर्थ आज का गीत है जी।
वहाँ जाते हैं जो
घंटा
माउंट आबू जाते हैं वही तीर्थ ही है हमारा, मतलब वहाँ चारों तरफ घूमते हैं दिलवाड़ा।
ये मूल वतन सूक्ष्म वतन
क्या करते हैं भाई, हमें समझ में ना आ रहे।
ऐसे ही से
जहां बाबा, जहां बाबा की मुरली वो तीर्थ,
तीर्थ करने आते हैं लोग।
जहां बाबा, जहां बाबा की मुरली वो तीर्थ है हमारा। उन तीर्थों पर क्या जाते हैं? स्नान करने जाते हैं। वो पानी से शरीर को धो के आते हैं, और हम यहाँ
ज्ञान
क्या स्नान
किसको धोते हैं?
आत्मा।
आत्मा
आत्मा को धोने के लिए यहाँ ज्ञान स्नान करने आते हैं। जो अपने को देह समझते वो पानी से नहाने के लिए चले जाते, और जो अपने को आत्मा समझते वो आत्मा को स्नान करने के लिए आते। तो यहाँ आत्मा का स्नान होता है, आत्मा की मैल को धोया जाता है, तो उसकी विधि यहाँ सिखाई जाती है।
अच्छा हो।
तो जहां हमारे मुरली चलती है वो सारे तीर्थ स्थान है। रुद्र के गले का हार बनना है। तुम्हारी बुद्धि का योग शिव बाबा के साथ है। रुद्र के गले का हार बनना है। माला के राज को भी जानते नहीं। ऊपर में है शिव बाबा फूल, ऊपर में है शिव बाबा फूल। फिर है जगत अंबा, जगत पिता, उनकी 108 वंशावली बाबा ने देखा है, बहुत बड़ी माला होती है। फिर सभी को खींचते हैं, राम राम कहते हैं, लक्ष्य कुछ नहीं, लक्ष्य कुछ नहीं। रुद्रमाला फेरते हैं, राम राम की धुनी लगाते दे, लगा देते हैं। ये सब हुआ भक्ति मार्ग। ये फिर भी और बातों से ठीक है, ये फिर भी और बातों से ठीक है। उतना समय कोई पाप नहीं होगा, पापों से बचाने की ये युक्तियां हैं, ये युक्तियां हैं। यहाँ माला फेरने की बात नहीं है, यहाँ माला फेरने की बात नहीं है। स्वयं माला का दाना बनना है तो हमारे तीर्थ न्यारे हैं। हम अव्यभिचारी राही हैं। हम क्या हैं? अव्यभिचारी राही हैं। अपने शिव बाबा के घर के योग से हमारे जन्म जन्मांतर के विकर्म भस्म होते, विकर्म भस्म होते हैं। श्री कृष्ण को कोई दिन रात याद करे परंतु विकर्म कदापि विनाश हो ना सके। राम राम कहा तो उस समय पाप नहीं होगा, फिर पाप करने लग पड़ेंगे। ऐसे नहीं पाप कटते हैं या आयु बढ़ती है। यहाँ योग बल से तुम बच्चों के पाप भस्म होते हैं और आयु बढ़ती है। जन्म जन्मांतर के लिए आयु अविनाशी हो जाती है। जन्म जन्मांतर के लिए आयु क्या हो जाती है? अविनाशी हो जाती है। मनुष्य से देवता बनना है, इसको ही जीवन बनाना कहा जाता है। मनुष्य से देवता बनना, इसको ही जीवन बनाना कहा जाता है। देवताओं की कितनी महिमा है। अपने को कहेंगे हम नीच पापी हैं, हम नीच पापी हैं तो जरूर सब ऐसे होंगे। गाते भी हैं, मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं, आप पे ही तरस परोए। ये परमात्मा की महिमा करते हैं, वे तुमको सर्वगुण संपन्न श्री कृष्ण समान बना देते। तुम अब बन रहे हो, इसके आगे कोई गुण नहीं है। एक निर्गुण बालक की संस्था भी है, अर्थ नहीं समझते। निर्गुण किसको कहते हैं तुम बच्चे जानते हो। श्री कृष्ण व लक्ष्मी नारायण के गुणों की ही महिमा गाते हैं। सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, डबल अहिंसक। अब फिर तुम वे बन रहे हो, अब फिर तुम वे बन रहे हो। और कोई सत्संग ऐसा नहीं होगा जहां ऐसे कहेंगे। यहाँ बाबा पूछते हैं, तुम लक्ष्मी नारायण को वरेंगे व राम सीता को? बच्चे भी बेसमझ तो नहीं है, झट कहते हैं बाबा हम तो पूरा इम्तिहान पास करेंगे।
शुभ बोलते हैं, परंतु ऐसे नहीं कि सभी एक समान बन सकेंगे। फिर भी हिम्मत दिखाते हैं, फिर भी हिम्मत दिखाते हैं। मम्मा बाबा हैं शिव बाबा के मुरब्बी बच्चे, हम उनको पूरा फॉलो कर गद्दी पर बैठेंगे। ये शुभ कामना अच्छी है। फिर इतना पुरुषार्थ करना चाहिए। इस समय का पुरुषार्थ कल्प कल्प का बन जाएगा, गारंटी हो जाएगी। अब के पुरुषार्थ से पता पड़ेगा कि कल्प पहले भी ऐसे किया था। कल्प कल्प ऐसा पुरुषार्थ चलेगा, जब इम्तिहान होने का समय होता है तो पता पड़ जाता है हम कहाँ तक पास होंगे। हर एक को अपने हालत पता लग जाती है, कितनी मेहनत की है, कितना बाबा का कहना माना, कितना हमने कर्म किए, कितना श्रेष्ठ बनेंगे। टीचर को तो झट पता लग जाता है कि ये कितना पढ़ता है, लगभग कितने नंबर लेगा। ये है नर से नारायण बनने की गीता पाठशाला। ये गीता पाठशाला किसकी है?
नर से
नर से नारायण बनने की। और गीता पाठशालाओं में ऐसे कभी नहीं कहेंगे क्या हम नर से नारायण बनते हैं, नर से नारायण बनने के लिए आए हैं। ना टीचर ही कह सकते हैं कि मैं नर से नारायण बनाऊंगा। कोई दुनिया का स्कूल नहीं है जहां कोई टीचर ये कहे कि मैं नर से नारायण बनाऊंगा। ये है एक ऐसा टीचर जो परम धाम से आके कहता है मैं तुम्हें नर से नारायण बनाऊंगा, नारी से लक्ष्मी बनाऊंगा, मनुष्य से देवता बनाऊंगा।
से पावन
पहले तो टीचर को नशा चाहिए कि मैं भी नर से नारायण बनूंगा। गीता के प्रवचन करने वाले तो ढेर होंगे, परंतु कहां भी ऐसे नहीं कहेंगे कि हम शिव बाबा द्वारा पढ़ते हैं। ऐसे नहीं कहेंगे कि हम शिव बाबा द्वारा पढ़ते हैं, वो तो मनुष्य द्वारा पढ़ते हैं। तुम तो जानते हो ऊंचते ऊंचा परम पिता परम आत्मा।
परमात्मा
शिव जो ही स्वर्ग का रचयिता नॉलेजफुल है, वही आकर पतितों को पावन बनाते हैं। गुरु नानक ने भी उनकी महिमा गाई है, जप साहेब को तो सुख मिले। अब तुम जानते हो ऊंचे ते ऊंचा सच्चा साहेब वो है, ऊंचे ते ऊंचा सच्चा साहेब वे है। वे खुद कहते हैं मुझ बाप को याद करो, मुझ बाप को याद करो, मैं तुम्हें सच्ची अमर कथा तीजरी की कथा सुनाता हूं।
याद
तो ये नॉलेज है तीसरा नेत्र मिलने की व नर से नारायण बनने की। हे पार्वतियां, मैं अमरनाथ तुमको अमर कथा सुना रहा हूं।
सुना
है हिम्मत किसी में बोलने की?
नहीं बोल
हे पार्वतियां, मैं अमरनाथ तुम सबको अमर कथा सुना।
सुना
ऊंचे से ऊंचा शिव बाबा है, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर स्वर्ग में लक्ष्मी नारायण, फिर चंद्रवंशी नंबरवार चले आओ। पहले आओ जो सतयुग में आने वाले हो, जो त्रेता में आने वाले हो, हाँ, सारे आते जाओ।
सूर्यवंश
समय भी सतो रजो तमे होता है। सतयुग में सतो प्रधान, फिर सतो, फिर रजो, फिर तम हो जाता है। ये बातें कोई भी नहीं जानते, ये बातें कोई भी नहीं जानते। बाबा गुह्य बातें सुना रहे जो दुनिया में कोई भी नहीं जानते। आत्मा में कौन सी गुह्य बात है कि हर आत्मा में अविनाशी
आठ
पांच हजार वर्ष का एक नैनो सेकंड कम या ज्यादा नहीं, सबके अंदर किसने भी भरा है, किसने लिखा है?
नहीं ड्रामानुसार है।
हर आत्मा ने स्वयं लिखा है। समय अनुसार हर आत्मा अपना पाठ लिख रही है। कर्म करके हर आत्मा अपना पाठ लिख रही है। सुख देने वाला भी, दुख देने वाला। और ये भी कमाल की बात है, लिखती वैसा ही है जैसा कल्प पहले लिखा था। हर कल्प वही का वही पार्ट लिखती है, चेंज नहीं करती। बाबा बहुत गुह्य बातें सुनाते हैं। आत्मा में अविनाशी पार्ट है, एक एक जन्म का पार्ट भरा हुआ है, एक एक सेकंड का पार्ट भरा हुआ है। वो कभी विनाश को नहीं पाता है। परमात्मा भी उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। बाप कहते हैं मेरा पार्ट भी भरा हुआ है, तुम्हारा पार्ट भी भरा हुआ है तो मेरा पार्ट भी भरा हुआ है।
मेरा
तुम सुख धाम में रहते हो तो हम शांति धाम में रहते हैं। सुख और दुख तुम्हारे नसीब में है। तुम्हारे नसीब में क्या है?
सुख और दुख,
और शिव बाबा के नसीब में ना सुख ना दुख,
सुख ही सुख, शांति शांति।
उसके बाद सिर्फ शांति है और कुछ ना है। उसे पता ही नहीं है कि क्या सुख होता है और क्या दुख होता है। बाकी नॉलेजफुल है, उसे मालूम है कि टमाटर खाया नहीं, सेब खाया नहीं, परंतु उसको पता है कि वो कैसा होता है।
ये वैसे नियम के विरुद्ध है, जिसने खाया नहीं उसे क्या पता होगा कि क्या क्या टेस्ट होता है।
पहले कह दिया बाबा मैं नॉलेज दूँ।
कहे तो दिया, हम मान लेते हैं, बा, बाकी बात यहाँ आती है, बिना खाए उसको कैसे पता लगा?
वो गाइड है जी,
वो गाइड।
सबको गाइड।
सुख और दुख में कितने कितने जन्म मिलते हैं वे भी समझा दिया है। मैं तुम्हारा निष्कामी बाप हूँ, तुम सबको स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ। अगर मैं भी पतित बनूं तो तुमको पावन कौन बनाए? सभी की पुकार कौन सुने? पतित पावन किसको कहें? ये बाप समझाते हैं, कोई गीता पाठी ऐसे नहीं समझा सकते। वो तो त्रिलोकी का अर्थ भिन्न भिन्न प्रकार से करते हैं। मनुष्य कहते हैं वेद शास्त्र से भगवान से मिलने का रास्ता मिलता है। बाप कहते हैं ये सब शास्त्र हैं भक्ति मार्ग के लिए, ज्ञान मार्ग वालों के लिए शास्त्र है ही नहीं। ज्ञान सुनाने वाला ज्ञान सागर मैं हूं, बाकी सब हैं भक्ति मार्ग की सामग्री। मैं ही आकर इस ज्ञान से सर्व को सदगति देता हूं। वे तो समझते हैं बुदबुदा पानी से निकल फिर पानी में समा जाता है, परंतु मिलने की तो बात ही नहीं। आत्मा इमॉर्टल है, अमर है, वे कभी जलती कटती घटती नहीं। बाप इन सभी बातों की समझानी देते हैं। तुम बच्चों को पैर से पैर से चीटी चोटी तक, पैर से चोटी तक खुश रहन, खुशी रहनी चाहिए। हम योग बल से विश्व के मालिक बन रहे हैं, ये खुशी भी नंबरवार है। एक रस हो नहीं सकती, एक रस हो नहीं सकती।
वो नहीं
इम्तिहान भल एक ही है, परंतु पास भी कर सके ना। राजधानी स्थापन हो रही है, उसका प्लान बता देते हैं। सूर्यवंशी में इतनी गद्दी, चंद्रवंशी में इतनी गद्दी, जो नापास होते हैं वे है दास दासी। जो क्या होते हैं? नापास होते हैं वे हैं दास दासी। फिर नंबरवार राजा रानी बनते हैं, अनपढ़े अंत में पद पाते हैं। बाबा समझाते तो बहुत है, कुछ भी ना समझो तो पूछ सकते हो। विवेक कहता है नहीं तो वे कहाँ जन्म लेते। तो कोई बात नहीं समझ में आती तो बाबा कहते पूछ सकते हो, वहां भी कोई कम सुख है।
क्या स्वर्ग में भी, परम धाम, सुख धाम में भी क्या कम सुख है? क्या बड़ा मान रहता है? बड़े महलों के अंदर रहते हैं, बड़े बड़े बगीचे होते हैं, वहां दो तीन मंजिल बनाने की दरकार नहीं रहती, जमीन बहुत पड़ी रहती है, पैसों की कमी नहीं, बड़ा शौक रहता है।
ज़रूरत ही नहीं।
वहां पर शौक भी बड़े अच्छे अच्छे रहते हैं, कोई गलत शौक नहीं रहते बनाने का। जैसे यहाँ मनुष्यों का शौक को शौक रहता है ना, न्यू दिल्ली बनाई तो वे समझते ये नया भारत है। वास्तव में तो नया भारत स्वर्ग को, पुराना भारत
नरक।
नरक को कहा जाता है। वहां कितने जितना जिसको चाहिए होगा तो सब ड्रामा अनुसार महल आदि जो कल्प पहले बनाए होंगे वही बनेंगे। ये ज्ञान दूसरा कोई समझा समझ ना सके, दूसरा कोई समझ ना सके, परंतु जिसकी तकदीर में है उनकी बुद्धि में ही बैठता है। बच्चों को पुरुषार्थ करना है, पूरा योग में रहना है, भक्ति मार्ग में श्री कृष्ण के योग में ही रहते आए। स्वर्ग के मालिक तो बने नहीं। भक्ति मार्ग के अंदर क्या हुआ? श्री कृष्ण को याद करते रहे, कृष्णा कृष्णा कृष्णा, राधे राधे राधे। परंतु ऐसा करने से कोई स्वर्ग का मालिक तो बना नहीं, स्वर्ग में कोई गया नहीं। अब तो स्वर्ग तुम्हारे सामने है। तुम परमपिता परमात्मा की बायोग्राफी, परमपिता परमात्मा की जीवन कथा जानते हो। तुम क्या जानते हो? परमपिता परमात्मा की जीवन कथा जानते हो। क्या जानते हो परमात्मा की जीवन कथा? जीवन कथा,
कलप कलप
जन्म कब होता है, कैसे होता है, क्या करता है, कितना समय करता है, फिर कब
संगम कलप कलप के संगम युग पर आते।
कलप कलप के संगम युग में रिकॉर्ड पांच हजार साल का उसमें भरा हुआ है, अविनाशी पार्ट भरा हुआ है, परंतु वो इस संसार में पार्ट बजाने के लिए संगम युग पर आता है। उसके आने से ही इस संसार में उसका शरीर में प्रवेश करना मतलब जन्म होना, और उसके बाद शरीर में प्रवेश करता रहता है और सारे संसार को रास्ता दिखाता रहता है, और निन्यानवे साल के बाद वापस सबको अपने घर ले जाता है।
ले जाओ।
तो उसका पार्ट यही सौ वर्ष का, निन्यानवे वर्ष का ही है बस।
निन्यानवे।
उसने इससे पहले नहीं आना, इसके बाद नहीं आना। परम धाम में जाके फिर बैठ जाता है। उसका काम है सारे संसार की आत्माओं को रास्ता दिखाना, आना और रास्ता दिखाना। फिर जब से दुख शुरू होते हैं तो सारे उसको ढूंढना शुरू कर देते हैं, सारे कहना शुरू कर देते हैं। कहते हैं ना कि भगवान जब अक्ल बांट रहा था तो तुम कहाँ सोए रहे थे, सो रहे थे।
सो रहे
तो ये फिर कहना शुरू कर देते हैं। अब पता नहीं क्यों सो रहे थे, क्योंकि उठ के आएंगे नहीं तो घर में पड़े रहेंगे, भगवान से पढ़ेंगे नहीं तो उनको तो फिर सुनना पड़ेगा ना।
झाड़े में कौन आ रही
जाड़े में नहीं आए तो फिर सुनना पड़ेगा, मत सुनो। अब तो स्वर्ग तुम्हारे सामने है। तुम परमपिता परमात्मा की बायोग्राफी, जीवन कथा को जानते हो। ब्रह्मा विष्णु शंकर की बायोग्राफी भी जानते हो कि वो सिर्फ मूर्तियां हैं और कुछ ना है। मूर्तियां भी क्या, एक संकल्प की रचना है और कुछ भी नहीं। ब्रह्मा कितने जन्म लेता है, ये प्रजापिता ब्रह्मा के चौरासी जन्म कहो, कृष्ण के चौरासी जन्म कहो, लक्ष्मी नारायण के चौरासी जन्म कहो, बात एक ही। ये तुमको मालूम है। बाप कहते हैं ये माताएं स्वर्ग का द्वार खोलने वाली हैं और बाकी सब नरक में पड़े। बाकी सब कहाँ पड़े हैं?
नरक
नरक में पड़े हुए हैं। माताएं ही सबका उद्धार करेंगी। हम परमात्मा की महिमा करते हैं। तुम समझ कर कहते हो शिव बाबा आपको नमस्ते। तुम समझ कर कहते हो शिव बाबा आपको नमस्ते।
नमक
आप आकर हमें वारिस बनाते हैं, स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, ऐसे शिव बाबा आपको नमस्ते। बाप को तो बच्चे नमस्ते करते ही हैं, फिर बाप भी कहते हैं बच्चे नमस्ते। तुम भी मुझे पाई पैसे का वारिस बनाते हो, कोड़ी का वारिस बनाते हो, हम तुमको हीरे का वारिस बनाते हैं। हम तुम्हें क्या बनाते हैं?
हीरे का
हीरे का वारिस, हीरे का अधिकारी। और दुनिया क्या बनाती है?
नरक।
फिर बाप कहते हैं बच्चे नमस्ते, तुम भी मुझे पाई पैसे का वारिस बनाते हो। किसको वारिस बनाते हो पास पाई पैसे का? शिव बाबा को तुम पाई पैसे का वारिस बनाते हो। ले लो हमारा बीमार तन, गंदा मन, किसी भी काम में ना आने वाला धन ले ले। ठीक है कि नहीं? वो भी रो रो के देते, वो भी दिल से ना देवे, ठीक है नहीं?
हाँ वो भी आवे
वो भी देने का जी ना करे। और हम तुमको हीरे का वारिस बनाते हैं। शिव बाबा कहते हैं मैं तुम्हें डायमंड बनाता हूं आकर के। शिव बालक को वारिस बनाते हो, तुम शिव बाबा को वारिस बनाते हो ना।
मंदिर में कैसे?
तन मन धन सब तेरा।
कहते हैं वो मूर्तियों को कहते हैं।
याद आ गया मेरा।
थाली में रखे सब
अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। परंतु आज है थोड़ा सा चेंज, आज है नमस्ते, सलाम अलैकुम, वंदे मातरम।
माताओं
सलाम अलैकुम भी है, वंदे मातरम भी है, नमस्ते भी है। जैसी जैसी जिसको मिली हो वैसे कर सकते। तो मालिकुम सलाम भी कर दो, वंदे बाबा भी कर दो, क्योंकि वो माताओं को नमस्ते कर रहा है तो हमारे बाबा हैं। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, शिव बाबा के घर का अव्यभिचारी राही बन योग बल से विकर्मों को दग्ध करना है। ज्ञान का सिमरन कर अपार खुशी में रहना है। बाप समान गद्दी नशीन बनने की शुभ भावना, शुभ कामना रखते हुए बाप को पूरा पूरा फॉलो करना है। वरदान, शीतला देवी बन, क्या बन जाओ? शीतला देवी बन सर्व कर्म इंद्रियों को शीतल शांत बनाने वाले स्वराज्य अधिकारी भव।
गुड़गांव
सब आत्माओं को शीतल और शांत बनाओ और स्वराज्य, हमारा राज्य सतयुग का जो है उसके मालिक बनो। जो स्वराज्य अधिकारी बच्चे हैं उन्हें कोई भी कर्म इंद्रिय धोखा नहीं दे सकती। जब धोखा देने की चंचलता समाप्त हो जाती है तब स्वयं शीतला देवी बन जाते और सब कर्म इंद्रियां भी शीतल हो जाती। शीतला देवी में कभी क्रोध नहीं आता। कई कहते हैं क्रोध नहीं है, पर तो थोड़ा रोब तो रखना पड़ता है। क्रोध नहीं है, थोड़ा रोब तो रखना पड़ता है, लेकिन रोब भी क्रोध का अंश है। तो जहां अंश है वहां वंश पैदा हो जाता है। तो शीतला देवी और शीतला देव हो, इसलिए स्वप्न में भी क्रोध रोब का संस्कार इमर्ज ना हो।
शीतला देव।
ना क्रोध आए तुम्हारे अंदर, ना तुम्हारे अंदर क्या आए, रोज रोब आए, तब तुम शीतला देवी हो। स्लोगन, आज्ञाकारी बच्चे स्वतः आशीर्वाद के पात्र होते हैं, उन्हें आशीर्वाद मांगने की दरकार कैसे पात्र बनते हैं वो?
नहीं।
आज्ञाकारी बच्चे स्वतः आशीर्वाद के पात्र होते हैं, क्योंकि वो ऐसे कर्म करते हैं जिनसे सबको सुख मिले। तो जिनको सुख मिलेगा तो वो नेचुरल दुआएं देंगे ना।
उनको तो अपने आप मिलेंगी, देने से ही मिलती हैं। तो उन्हें आशीर्वाद मांगने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि उन्होंने दे दिया तो उनको अधिकार हो जाता है कि उन्हें वो मिले। मातेश्वरी जी के मधुर महावाक्य हैं, नयनहीन अर्थात ज्ञान नेत्रहीन को राह बताने वाला परमात्मा।
दो चार लाइन और।
नयनहीन अर्थात ज्ञान नेत्रहीन, जो नयनहीन है, नयनहीन का मतलब क्या है? जिनके ज्ञान की आंख नहीं है, उनको रास्ता बताने वाला कौन है? परम आत्मा। परमात्मा आकर सब अंधों को रोशनी देते हैं, तीसरा नेत्र देते हैं। नयनहीन को राह दिखाओ प्रभु, दर दर ठोकर खाऊं खाऊं। आप रास्ता दिखाओ ताकि ठोकर खाने से बच जाऊं। अब या ये जो मनुष्य गीत गाते हैं, नयनहीन को राह बताओ, तो गोया राह दिखाने वाला एक परमात्मा ठहरा। तभी तो परमात्मा को बुलाते हैं और जिस समय कहते हैं प्रभु राह बताओ, तो जरूर मनुष्यों को राह बताएंगे। अब पशु पक्षियों को तो रास्ता नहीं दिखाएंगे ना, मनुष्यों को ही रास्ता दिखाएंगे। दिखाने के लिए खुद परमात्मा को निराकार रूप से साकार रूप में अवश्य आना पड़े। परमात्मा को निराकार रूप से साकार रूप में अवश्य आना पड़ेगा, तभी तो स्थूल में राह बताएगा। आने बगैर राह तो बता नहीं सकेंगे, आने बगैर राह तो बता नहीं सकेंगे। अब मनुष्य जो मूंझे हुए हैं, उन मूंझे हुओं को राह चाहिए। उन मूंझे हुओं को क्या चाहिए? राह चाहिए। इसलिए परमात्मा को कहते हैं नयनहीन को राह बताओ प्रभु। इसको ही फिर खिवैया भी कहा जाता है। इसको ही फिर क्या कहा जाता है? खिवैया भी कहा जाता है। जो उस पार अथवा इन पांच तत्वों की जो बनी हुई सृष्टि है, इससे पार कर उस पार, अर्थात पांच तत्वों से पार जो छठा तत्व, छठा तत्व अखंड तत्व, अखंड ज्योति महतत्व है, उसमें ले चलेगा, उसमें ले चलेगा। तो परमात्मा भी जब उस पार से इस पार आवे, उस पार से इस पार आवे, तब भी तो ले चलेगा। तो परमात्मा को भी अपने धाम से आना पड़ता है, हम सबको वापस अपने घर ले जाने के लिए।
जाना।
तभी तो परमात्मा को क्या कहा जाता है? खिवैया कहते हैं। वही हमारी, हम बोट को, बोट क्या होती है, नाव क्या होती है,
ना।
सबको साथ।
नाव क्या है, हम्म, नाव किसे कहते हैं?
नहीं
नाव नदी से पार करने वाली लकड़ी की बनी हुई हो।
हाँ, पर तो हमारी नाव कौन सी है?
जीवन नहीं है।
जीवन नैया किसकी, कौन है नाव? यही तो पूछना है ना।
शिव बाबा, शिव बाबा
आत्मा है या शरीर है नाव?
आत्मा।
आत्मा है।
शरीर नहीं है,
शरीर नाम केवल बाबा। नहीं, आत्मा को ले जाता बाबा।
आत्मा को लेके जाता है। आत्मा नाव है। यहाँ आत्मा रूपी नाव को शिव बाबा इस दुख की दुनिया से सुख की दुनिया में
ले
ले जा।
ले जाता है। आत्मा रूपी नाव को पार ले चलता है। अब जो परमात्मा के साथ योग रखता है उनको साथ ले जाएगा, बाकी जो बच जाएँगे वो धर्मराज की सजाएँ खाकर बाद में मुक्त होंगे, बाद में मुक्त होंगे। ऐसा लगता है जैसे बाबा बता रहा है कि पहले वो चले जाएँगे, फिर बाद वाले अपनी सजाएँ खाकर वहाँ जाएँगे। परंतु बाबा सारे संसार की आत्माओं को एक साथ लेके जाता है, किसी भी आत्मा को यहाँ छोड़कर नहीं जाता है और एक ही सेकंड में लेके जाता है,
एक सेकंड में सजा मिल जाएगी।
कोई सजा नहीं होती। उस समय तो सिर्फ आपको अपने आप अपना रिजल्ट निकालना है और परम धाम जाना है। रिजल्ट कोई और नहीं निकालेगा, अपने आप ही उसको पता लग जाएगा अब मेरा संसार में किसी से कोई लेना देना
अपने आप ही
नहीं।
नहीं रहा, आपे ही फ्री हो जाएँगे, आपे ही फ्री हो जाएँगे, कुछ भी नहीं। लास्ट जिसका जो भी लेना देना होगा, चाहे वो सुख का हो या दुख का हो, वो ले दे के सब बराबर हो जाएँगे।
बराबर कर
अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें, 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।